Hello everyone, welcome to my channel Sunny's garden में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हुए दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है हमारा जो नींबू वर्गीय फल होते हैं उनका फटना, यानी कि फ्रूट को हम बहुत मेहनत से मैच्योर करते हैं और मैच्योरिटी पे आते ही फ्रूट इस तरीके से फटने शुरू हो जाते हैं। और इससे हमें अगर हम कमर्शियल खेती कर रहे हैं नींबू की तो बहुत ज़्यादा लॉस उठाना पड़ता है। बाकी अगर हम घर में भी अपने किचन गार्डन में भी नींबू का प्लांट लगा रखा है तो उसमें भी हमें बहुत दुख होता है, क्योंकि जब हम एक पौधे को छोटे से बड़ा करते हैं, सींच सींच के उसका पालन पोषण करते हैं और जब उसमें फ्रूटिंग देने का टाइम आता है, फ्रूट भी बन जाते हैं, बहुत खुशी होती है। और जब उसके फ्रूट इस तरीके से फट कर डैमेज हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, तो दुख भी बहुत ज़्यादा होता है। तो आज की वीडियो में हम यही सब जानेंगे कि क्यों फटते हैं नींबू के फल। ना ये समस्या अक्सर आपने देखा होगा कि नींबू और माल्टा में सबसे ज़्यादा ये समस्या फेस करने को मिलती है। तो आज इसी सब के बारे में वीडियो है हमारी कि नींबू का फल फटता क्यों है। सबसे पहले कारण जानेंगे और फिर वीडियो के पार्ट टू में हम जानेंगे इसका सॉल्यूशन। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन कौन से कारण हैं जिसके कारण हमें नींबू और माल्टा के जो फ्रूट हैं वो फट जाते हैं और उससे हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, वैसे तो नींबू के जो प्लांट है उसमें बहुत सारी बीमारियां आती हैं। आप देख रहे हो लीफ माइनर इस तरीके से पूरा पत्ती के अंदर ये घुस जाते हैं और ऐसे धीरे धीरे करके पत्ती हमारी वहाँ से सूख जाती है, यानी कि उसके सारे रेशे गायब हो जाते हैं और इस तरीके से जाली नुमा पत्तियाँ बन जाती है। तो ये भी एक बड़ी समस्या अभी रेनी सीजन में काफ़ी इसे मतलब हमारे पौधे ग्रस्त हो रहे हैं, तो इस सब से बचाने का भी उपाय हम बताएंगे। और कुछ इस तरीके के कीड़े होते हैं जो हमारी सॉफ्ट जो कोपले होती है उनको खाते हैं। ये देखिए, दिन के समय सोते हैं और रात रात में पूरी एक एक पत्ती को ये चट कर जाते हैं। छोटे छोटे कीड़े होते हैं। ये दरअसल जो तितलियां होती है बटरफ्लाई, उसका लार्वा होता है और ये अपने आप को ग्रोथ करने के लिए यहाँ पर बैठे बैठे पत्तियों को खाते रहते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं। यहाँ आप देख सकते हो, जैसे ही मैंने इसको थोड़ा सा हिलाया है तो ये मूवमेंट इसमें स्टार्ट हो गई है। दिन के समय सोते हैं और रात के समय ये अपना ईटिंग प्रोसेस चालू रखते हैं। तो दोस्तों, वैसे तो नींबू के पौधे में कई तरह की बीमारियां आती है, जैसे कि आप देख रहे हो लीफ माइनर जो नई नई पत्तियां होती है उसके अंदर सॉफ्ट सॉफ्ट ग्रीन पत्तियां होती है, तो कुछ इंसेक्ट्स होते हैं जो अपने एग इसके अंदर इंस्टॉल कर देते हैं और धीरे धीरे वो एग जब बढ़ते हैं तो पूरी पत्ती के अंदर से उसको खोखला कर देते हैं, पत्ती अंदर से ख़राब हो जाती है और उसके अंदर ऐसे मतलब लाइनें सी बन जाती है। तो लीफ माइनर की प्रॉब्लम होती है। आप देख रहे हो इस पूरी मेरी ब्रांच के ऊपर इस तरह का अटैक हुआ है और जब ये ड्राई हो जाता है तो इस तरीके से जालीनुमा पत्तियाँ हमारी बन जाती है और पूरे प्लांट में इससे इन्फेक्शन हो जाता है। ये देख सकते हो आप किस तरीके से पूरा पत्ता ही डैमेज हो गया है। और दूसरा होता है ये जो लार्वा होता है बटरफ्लाई का, ये भी काफ़ी हार्मफुल होता है। ये देखिए, बटरफ्लाई इस समय में मानसून के सीज़न में अपने अंडे हमारे जो नींबू वर्गीय पौधे होते हैं इसकी नई नई ब्रांच के ऊपर दे देती है और जैसे ही वो डेवलप होते हैं कैटरपिलर उसमें से निकलता है। तो ये देखिए ये दिन के समय सोते रहते हैं और रात में पूरा का पूरा मतलब नई नई कोपलों को चट कर जाते हैं। तो आप देख सकते हो जैसे ही मैंने पत्ती को हिलाया इसने मूवमेंट स्टार्ट कर दी है। तो इन सब से छुटकारा पाना आसान है क्योंकि मार्केट में बहुत सारे इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड आपको मिल जाएंगे और कुछ भी नहीं तो ऑर्गेनिक अगर यूज़ कर रहे हैं तो इसमें नीम ऑयल का स्प्रे करेंगे तो उससे भी ये मर जाएगा और अगर कम है तो आप इसको रिमूव कर दीजिए, इस तरीके से रिमूव करके कहीं दूर फेंक दीजिए तो भी इस चीज़ से आप बचाव कर सकते हैं अपने प्लांट का। ये देखिए मैंने इसको निकाल लिया है और कहीं साइड में मैं इसको फेंक दूँगी। लेकिन अभी जो मेन टॉपिक है हमारा वो है नींबू में फलों का फटना। तो ये सबसे बड़ी समस्या है और इसके बारे में हम बताएंगे कि नींबू के फल क्यों फटते हैं। तो दोस्तों नींबू के फटने के कई कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहले मैं Step by स्टेप बताती हूँ। सबसे पहला कारण है एनवायरनमेंट। जी हाँ दोस्तों, अत्यधिक अचानक से बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ना और बहुत ज़्यादा एकदम से बारिश हो जाना या मौसम एकदम ठंडा हो जाना, उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है कि ये नींबू के फल हमारे फट जाते हैं। नींबू का जो छिलका होता है बहुत सॉफ्ट होता है, नाजुक होता है, लचीला होता है और जैसे ही मौसम में ज़्यादा गर्मी आती है तो इसका जो सॉफ्टनेस है इसकी वो उड़ जाती है, ये सूख जाता है, सूखने लगता है छिलका, इसका मॉइस्चर उड़ जाता है और उसकी वजह से ये सख्त हो जाता है और इसका यहाँ से क्रैक आ जाते हैं और फल हमारा इस तरह से फट के डैमेज हो जाता है। दोस्तों प्लांट में फलों के फटने का दूसरा मूल कारण है ओवर वाटरिंग। जी हाँ दोस्तों, गर्मियों का मौसम है और आप देखते हो कि मिट्टी बहुत जल्दी ड्राई हो जाती है और पानी भी थोड़ा सा पानी की शॉर्टेज हो ही जाती है गर्मियों के मौसम में। तो इस दौरान अगर हम तीन चार दिन से अगर हमने पानी नहीं दिया है, प्लांट हमारा बिल्कुल ड्राई हो चुका है, यानी कि मिट्टी सूख चुकी है और उसको बहुत ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट है, उस दौरान अगर हैवी रेन हो जाए और प्लांट के आसपास वाटर लॉगिंग हो जाए तो प्लांट की जो रूट्स है वो बहुत ज़्यादा पानी सोख लेती है और जिसकी वजह से भी आ, जो पानी की सप्लाई है वो शाखाओं के थ्रू फ्रूट तक बहुत ज़्यादा होती है और उसमें रस की मात्रा बढ़ जाती है और रस की मात्रा बढ़ने से भी जो फ्रूट का छिलका होता है उसमें क्रैक आ जाते हैं, क्योंकि अंदर रस ज़्यादा हो जाता है। अंदर से जब ये थोड़ा सा फूलने लगता है तो छिलका उससे क्रैक हो जाता है। तो ये भी एक बड़ा कारण है ओवर वाटरिंग। दोस्तों नींबू के फल के फटने का तीसरा सबसे बड़ा कारण है ह्यूमिडिटी। जी हाँ दोस्तों, बारिश का मौसम है, लगातार बरसात हो रही है और फिर अचानक से एकदम से तेज़ धूप निकल आती है, तो क्या है कि एनवायरनमेंट में ह्यूमिडिटी की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, प्रेशर बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हमारे जो फ्रूट लगे होते हैं नींबू वर्गीय फ्रूट, वो इस प्रेशर को बर्दाश्त नहीं कर पाते और उनका छिलका उस दौरान भी क्रैक हो जाता है, फ्रूट हमारा फट जाता है और डैमेज हो जाता है। तो ह्यूमिडिटी भी एक बड़ा कारण है फ्रूट के फटने का। तो दोस्तों फ्रूट के फटने का चौथा प्रमुख कारण है उसके अंदर फूड की कमी, यानी कि हम जब नींबू के प्लांट के अंदर फूड डालते हैं यानी कि कंपोस्ट डालते हैं तो काफ़ी समय हो जाता है और उसके बाद जो प्लांट है उसके अंदर बहुत ज़्यादा हैवी फ्लावरिंग आती है, फ्रूट बनते हैं।
और फ्रूट की जब ग्रोथ होती है, यानी कि फ्रूट बढ़ने लगते हैं, तो उस दौरान प्लांट को कंप्लीट फूड ना मिल पाने के कारण, यानी कि उसकी रूट जो है फ्रूट तक कंप्लीट फूड की सप्लाई नहीं कर पाती, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि फ्रूट के जो छिलकों में है क्रैक आ जाता है, उसको कंप्लीट फूड नहीं मिल पाता है, तो उससे भी फ्रूट हमारे क्रैक हो जाते हैं। तो ये भी एक मुख्य कारण है। दोस्तों, फ्रूट के फटने का मूल और पांचवा मुख्य कारण है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स वैसे तो प्लांट को बहुत कम मात्रा में चाहिए होते हैं, लेकिन फिर भी वो बहुत आवश्यक होते हैं और उनकी कमी होते ही फ्रूट के अंदर क्रैक आने शुरू हो जाते हैं, फ्रूट झड़ना शुरू हो जाता है या उसके अंदर बहुत ज़्यादा जो फ्रूटिंग है और फ्लावरिंग वो नहीं हो पाती है। तो इन सब में कौन कौन से वो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है जो किसी भी नींबू वर्गीय प्लांट के लिए बहुत आवश्यक है, उसमें हैवी फ्रूटिंग के लिए, तो उसकी चर्चा करते हैं। उसमें नंबर वन पे आता है हमारा boron. जी हाँ दोस्तों, boron एक ऐसा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है जो नींबू वर्गीय प्लांट के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो boron को हम आ, किस तरीके से घर में बना सकते हैं, कैसे तैयार कर सकते हैं, उसका मैं अभी बताती हूँ आपको। आ, प्लांट के अंदर boron का जो यूज़ होता है, यानी कि प्लांट को इसकी आवश्यकता क्यों होती है, तो boron की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि boron जो है जो प्लांट में बीज बनाता है, फल बनाता है और फलों के अंदर जो गूदा होता है वो बनाता है। तो boron फल के छिलके को भी पूरी तरह से लचीला बनाता है ताकि किसी भी तरह का प्रेशर वो सहन कर सके और वो फटे ना। तो boron एक बहुत ही आवश्यक न्यूट्रिएंट्स है प्लांट के लिए। दूसरा मेन माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है जेब्रेलिक एसिड। जी हाँ दोस्तों, जेब्रेलिक एसिड को हम उस समय इस्तेमाल करते हैं जब प्लांट हमारा आ, इसको फ्रूटिंग के लिए हम तैयार करते हैं, यानी कि इसको डोरमेंसी के बाद जैसे ही प्लांट के अंदर नई नई पत्तियां आना शुरू होती है उस समय अपने प्लांट के ऊपर आप जेब्रेलिक एसिड का स्प्रे कीजिए। उससे क्या होगा कि एक तो ग्रोथ प्रमोटर है boron, ये जेब्रेलिक एसिड, और दूसरा उससे क्या है फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा मात्रा में आती है, बड़े साइज़ के और हेल्दी फ्लावर आते हैं, जिससे कि वो पॉलिनेशन उनमें आसानी से हो जाता है और पॉलिनेशन जब होता है तो उसके बाद फ्रूट में भी कन्वर्ट होने में भी उनमें देर नहीं लगती है। इसलिए जेब्रेलिक एसिड भी एक बहुत इंपॉर्टेंट माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है नींबू वर्गीय पौधों के लिए। नींबू के फलों के फटने में मेन और जो आखिरी तीसरा प्रमुख कारण है वो है कैल्शियम की कमी। जी हाँ दोस्तों, कैल्शियम की कमी से भी जो नींबू वर्गीय फ्रूट है वो फट जाते हैं। तो कैल्शियम एक प्लांट के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो सभी प्लांटों में कैल्शियम की आवश्यकता होती है, लेकिन नींबू वर्गीय जो प्लांट होते हैं उसमें कैल्शियम की मात्रा थोड़ी ज़्यादा चाहिए होती है, क्योंकि ये प्लांट को कैल्शियम जो है प्लांट को स्ट्रॉन्ग बनाता है, उसको फ्रूटिंग और फ्लावरिंग के लिए प्रमोट करता है, उसको तैयार करता है और उससे हैवी फ्रूटिंग और फ्लावरिंग प्लांट के अंदर होती है। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो नींबू के फटने के प्रमुख कारणों की। इसके पार्ट टू में हम बनाएंगे इनका किस तरीके से हम निदान करें, यानी कि कैसे उपचार करें ताकि फ्रूट हमारे फटे ना और इस तरीके से हमें हेल्दी हेल्दी फ्रूट अपने प्लांट से मिलते रहें। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें और हाँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE करें ताकि इसी तरह से नई नई वीडियो मैं आपके लिए लाती रहूँ। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you.